हे गाईज वेलकम बैक तो मैं चैनल तो गाईज आज हम लोग क्लास्टेन हिस्ट्री में चाट्र वन दा राइज ओफ नाशनलिजम इरोप का बेस्ट एमसे क्यों कोशन लाए हूँ गाईज ठीक है जो आपके आने वाले एकजाम टर्म वन के लिए काफी इंपोर्टेंट हो जाता है ठीक है तो चेले गाईज वीडियो को स्टार्ट करते हैं में लेट के हुए तो गाईज हम लोग का पहला कोशन है अलार्ज नंबर ओफ बालकन रिजन वोस अंडर दा कंट्रोल ओफ चार ओप्सन दिया गया है जर्मन एंपायर रस्यान एंपायर ओटमन एंपायर ह अंट्रोल में था ठीक है अब गाईज हम लोग का अगला कोशन है दा एलोगरी ओप दा जर्मन ग्रेशन हो वेर्ट्स अ क्राउन ओफ ओफ ओक लिप्स वोस और चार ओप्सन दिया गया है ब्रिटेनिया मेरियानी यूनियन जैक जर्मेनिया तो गाईज इसका सही अंसर ओप्सन नमबर डी जर्मेनिया ठीक है अगला कोशन है गाईज हूँ वोस दा रिस्पॉंसिबल फोल्डा यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी बहुत ही इंपॉर्टेंट कोशन चार ओपन दिया गया है काउंट कैवा काल माक्स बिसमार्क गुसेब मैजनी तो गया इसका सही अं इसका सही अंटर होगा हम लोग का ओप्सन नमर डी विक्टर एम्वेल सेकेंड ठीक है अगला कोशन है फिरेंट हूँ वोस प्रोक्लेम्ट दे एंपरेर ओफ जर्मनी इन 1871 ठीक है तो गया इस ऑप्सन है ओटो वन बिसमार्क विक्टर एम्वेल सेकेंड काउंट केवर और कैसर विल्यम वन औफ प्रुशिया तो गया इसका सही अंसर होगा ओप्सन नमर डी कैसर विल्यम फर्स्ट औफ प्रुशिया ठीक है जलिए अगला कॉस्च प्रीन हम लोग का है थ्री वोर्टalay ओवर शीवन यह वित और आस्ट्रिया डेनमार्क जर्मनी और फ्र 만들 रन्स इंडिट इन ऑप्शन है Danish victory, Prussian victory, French victory, German victory. तो गाईज इसका सही अंसरो गामलोग का option number B, Prussian victory, ठीक है? Next question guys, who played the leading role in the unification of Germany? Most important question, option गाईज आपका German Emperor Kassar William First, option B, Water One Bismarck, जो कि Prussian chief minister था, option number C है आपका, जोहान, Gotti Fried, Hearder, जो कि German philosopher था, और option B है, Duke, Matanich, जो कि आपका Austrian chancellor था, ठीक है? तो गाईज इसका सही अंसरो होगा हमलोग का, Water One Bismarck, ठीक है? option number B, हमलोगा सही अंसर हो जाएगा, ठीक है? चली अगला कोशन गाईज, ओट है अंसरो होगा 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 ह त्री ग्रेट पावर्ड्स रुष्या प्रुष्या आस्ट्रिया तो गैज इसका सही आंसर होगा हम लोगा option number D ठीक है चलिए अगला question guys, who said when France sneezes the rest of Europe catches cold बहुत important question, option है Gary Baldi, Bismarck, Mazzani, Duke Matanich तो गैज इसका सही आंसर होगा हम लोगा, Duke Matanich नहीं यह सब्द कहा था चलिए, next question guys हम लोगा, the treaty of recognized Greece as an independent nation option है, Vienna 1815, Constantinople 1832, Warsaw 1814, or Leipzig 1830 तो गैज इसका सही आंसर होगा, हम लोगा, option numbers B, Constantinople, ठीक है next question, which of the following is not a feature of belief of conservatism तो guys यहां पराप पताना है, कौन से feature इसमें नहीं होगा, ठीक है conservatism का, ठीक है, तो guys हम लोगा option दिया गया है conservatives belief in established traditional institutions of state and policy यह तो guys सही हम लोगा है, ठीक है, यह है हम लोगा feature conservatism का, यह होगा हम लोगा, ठीक है, उसके बाद guys option B हो जाता है conservatives stretch the importance of traditions and preferred gradual developed development to quick change यह भी guys इसका feature है, यह भी हम लोगा सही होगा, उसके बाद guys हम लोगा option number C, ठीक है conservatives propose to return to the society of pre-revolutionary days and were against the ideas of modernization to strengthen monarchy, तो guys यह इसका feature नहीं हो सकता है, ठीक है option number C हम लोगा feature नहीं होगा, उसके बाद guys option D हम लोगा है conservatives believed in the monarchy, church and other social hierarchy, यह belief करते थे, ठीक है तो guys इस question का answer क्या होगा, हम लोगा option number C होगा, जहाँ पर हम कुछा गिया है कि कौन से इसका feature नहीं होगा, ठीक है, तो option number C हम लोगा feature नहीं है conservatives proposed नहीं करता था, written to the society of pre-revolutionary days and were against the ideas of modernization to strengthen monarchy, ठीक है तो guys हम लोगा सही answer होगा, option number C next question, the term universal suffrage means, ठीक है, तो guys हम लोगा option दिया गया है पहला option है, the right to vote and get elected, granted only to men, ठीक है, option B है, the right to vote for all adults, option C है हम लोगा, the right to vote and get elected, granted exclusively to poverty, warning men, ठीक है और option B है है, the right to vote and get elected, granted only to educated men and women, तो guys का सही और perfect answer होगा, हम लोगा, option number B, the right to vote for all adults, ठीक है जितने भी adult है, सब को vote देने का अधिकार दिया गया है, ठीक है अगला question, who among the following formed the secret society called Young Italy, बहुत ही important question, auto born Bismarck, Gusev Mezzani, Matanis, John Gotterfield Header तो guys का सही अंतर होगा, हम लोगा, Gusev Mezzani, ठीक है, option number B हम लोगा, सही हो जाएगा अगला question, the liberal nationalism stand for, option है हम लोगा, freedom for the individual and equality before law, उसके बाद option B है गयाज, preservation of autocracy and clerical privileges, option C है, freedom for only male members of society and equality before law, और option D है, freedom only for senior citizens, तो guys का सही है अंतर होगा, freedom for, freedom for the individual and equality before law, ठीक है next question, the Napoleon code was exported to which of the following region, most important question, option guys, England, Spain, region under French control, Poland, तो guys का सही अंतर होगा, हम लोगा, option number C, regions under French control, ठीक है, अगला question, the civil code of 1804 in France is usually known as, यह भी guys, आपका important question है, इस बार, कि जो आजाम होने बाला, आपका term one, इस के लिए ठीक है, French revolutionary codes, Napoleon code, European imperial code, the French civil code, तो guys का सही अंतर होगा, हम लोगा, option number B, Napoleon, नेपोलियनिक code, ठीक है, option B, हम लोगा, हम लोगा सही हो जाएगा, अगला question, the French revolutionaries declared that the mission and destiny of the French nations was, तो guys हम लोगा, option दियागे है, to conquer the people of Europe, to liberate the people of Europe from deportism, ठीक है, to strengthen the absolute monarchies in all the countries of Europe, to propagate the ideas, ideals of liberty, quality and fraternity in the every part of the world, तो guys का सही अंतर हम लोगा, to liberate the people of Europe from deportism, ठीक है, next question, guys हम लोगा, the first great revolution was, which gave the clear idea of nationalism with its core words, liberty, equality and fraternity was, ठीक है, तो guys हम लोगा, option दियागे है, the Russian revolution, the French revolution, the American revolution, और, option D हम लोगा, India's first war of independence, तो guys का सही अंतर हम लोगा, the France revolution, ठीक है, the French revolution, सही अंतर हम लोगा, option number B हम लोगा, the French revolution, ठीक है, चलिए, अगला question guys, which of the following countries did not attend the Congress of Vienna, ठीक है, तो guys, option है, Britain, Russia, Prussia, Switzerland, तो guys, इसका सही अंतर हम लोगा, option number D, Switzerland ने पार्टिस्पेट नहीं किया था, Congress of Vienna में, ठीक है, इसका पाट नहीं था, अगला question, match the term with the statement givens below, a European society is, option guys, अबका, a society under a benevolent monarchy, a society that is unlikely to event ever exist, option 3, a society under the control of chosen few wise men, और option 4, a society under parliamentary democracy, तो guys, यहां पर हम लोग को option दिया गे है, छाटने के लिए दिया गे है, A में आपका है, 1 or 2, B में हैं आपका 2 or 3rd, और C हैंगा आपका 2 only, और D हैंपका 3 only, तो guys, इसका सही अंतर होगा, हम लोग का, option number B, यहांने के 2 or 3 दोनों करेट होगा, यहांने, a society that is unlikely to ever exist, यह होगा हम लोग का, और a society under the control of chosen few wise men, ठीक है, यह होता है, हम लोग का statement given the below, जो हम लोग का term है, यूटोपियन society का, वो इसका अंतर हो जाएगा, ठीक है, अगला question, nationalism which emerged as a force in the late 19th century means, and culture, और option B, strong devotion for one's own country without appreciation for other nations, ठीक है, option C, guys, strong loves for one's country and hatred for others, और option D, equally, equally strong devotion for all the countries of the world, तो guys, यहांने हम लोग का, सही हांतर होगा, strong devotion for one's country and its history and culture, ठीक है, यहांने, option number हम लोग का, A, सही हो जाएगा, ठीक है, आज का, last question guys, काफ़ी important question, choose the correct nationality and the artist, Frederick Soriaux, who visualized in his painting, a society made up of democratic and social republic, तो guys, option दे आगे, हम लोग का, German, Swiss, French, American, तो guys, यहांप सही आंसर हो लोग का, करे तंस होगा, Swiss, option number B, हम लोगा, सही हो जाएगा, झाल झाल